हर साल की तरह इस साल भी आसाम और बिहार में फ्लड्स, टिड्डियों का इंडिया पर attack. End of 21st century तक इंडिया के एवरेज टेम्परेचर में 4.4 डिग्री सेल्सियस का इंक्रीमेंट। इन सभी चीज़ों का सिर्फ और सिर्फ एक रीज़न है। जी हाँ दोस्तों, गौर से देखिए इस रीज़न को, इसका नाम है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज बचपन से सुनते आ रहे हैं नाम, क्या मतलब क्या होता है इसका? इसका मतलब ये होता है कि अगर किसी भी जगह पर हम उसके टेम्परेचर या उसके रेनफॉल में काफ़ी लंबे अरसे तक एक चेंज ऑब्जर्व करते हैं तो उसको क्लाइमेट चेंज बोला जाता है। अब ये तो हो गई आसान भाषा। साइंस की भाषा में बोलें तो ग्लोबल वार्मिंग और उसके इफेक्ट्स की वजह से क्लाइमेट चेंज होता है। अब ये ग्लोबल वार्मिंग क्या है? काफ़ी ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ हैं आज के टाइम में, काफ़ी ज़्यादा व्हीकल्स हैं, इनसे एक चीज़ कॉमन निकलती है, क्या? स्मोक। इन स्मोक में कुछ हार्मफुल गैसेस होती हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। ये गैसेस ग्रीन हाउस गैसेस कहलाती हैं क्योंकि ये पृथ्वी के अराउंड एक लेयर बना देती हैं। अब होता क्या है कि जब सूरज की रोशनी पृथ्वी पर आती है तो काफ़ी रोशनी तो पृथ्वी एब्जॉर्ब कर लेती है, लेकिन काफ़ी रोशनी पृथ्वी रिफ्लेक्ट करती है, लेकिन वो पृथ्वी के बाहर जा ही नहीं पाती क्योंकि ग्रीन हाउस गैसेस उसे पृथ्वी के बाहर जाने ही नहीं देती, जिसकी वजह से जो पृथ्वी है उसका तापमान, टेम्परेचर हर साल बढ़ता जाता है। इसको ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। अब आप, मैं और एक कॉमन मैन इसको रोक कैसे सकता है या इसको रिड्यूस कैसे कर सकता है? सॉल्यूशन नंबर 1, हम CFLs और LED bulbs का यूज़ कर सकते हैं अपने घरों में क्योंकि वो ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट होते हैं। सॉल्यूशन नंबर 2, हमारी ना बहुत बुरी आदत होती है कि हम लैपटॉप्स को और फ़ोन्स को चार्जर में काफ़ी लंबे टाइम तक लगे रहने देते हैं उनके चार्ज पूरा होने के बाद। ये आदत अगर हम रिड्यूस कर दें और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को जितना यूज़ किया जाना चाहिए अगर उतना ही यूज़ करें तो इससे भी एनर्जी बचेगी। सॉल्यूशन नंबर 3, जब भी हम बाहर कहीं घूमने जाते हैं हम दो तरह के डस्टबिन ज़रूर देखते हैं, एक ग्रीन कलर का और एक ब्लू कलर का। हमें क्या करना चाहिए ना, हमें इन डस्टबिन्स में इनके अकॉर्डिंग ही कचरा डालना चाहिए। जैसे जो ग्रीन कलर का डस्टबिन होता है हमें उसमें गीला कचरा डालना चाहिए और जो ब्लू कलर का डस्टबिन होता है उसमें सूखा कचरा डालना चाहिए। सूखा कचरा यानी पेपर, प्लास्टिक, कपड़ा, कांच, ऐसी चीज़ें, और गीला कचरा यानी फ्रूट के छिलके वगैरह हो गए, अगर कोई खाना ख़राब है तो वो। तो इससे क्या होता है ना, इससे जो भी आगे प्रोसेस होता है रिसाइकिल का वो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। इसके बाद चौथा सोल्यूशन, हम अपने घर में प्लांटिंग स्टार्ट कर सकते हैं, घर में पॉट्स लगा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लगा सकते हैं। पांचवा सोल्यूशन, अगर हमें जैसे स्कूल जाना है, ऑफिस जाना है, कॉलेज जाना है तो हम कार, मोटरसाइकिल ये सब पूल कर सकते हैं, इससे एयर पॉल्यूशन जो है वो रिड्यूस होगा। एक और फाइनल सोल्यूशन है और वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको और मेरे को तो ये बात पता चल गई, पर जिनको नहीं पता है उनमें अवेयरनेस स्प्रेड करके, अगर जितनी ज़्यादा अवेयरनेस स्प्रेड करेंगे उतना ही ज़्यादा हम अपने अर्थ को बचा पाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सब में अवेयरनेस क्रिएट हो। Thank you.